Welcome back नाज़रीन। जी सना, मैं समझता हूँ ये रियल एस्टेट जैसे मैंने पहले ही कहा ये एक बड़ा हसास और चैलेंजिंग एनवायरनमेंट होता है। इसमें बहुत ज़्यादा दफ़ा ऐसा भी होता होगा कि एक लड़की अपना काम करते हुए, फील्ड वर्क करते हुए या कम्युनिकेशन करते हुए बहुत सारे मसाइल को, चैलेंजेस को फेस करते हुए वो डिप्रेस हो जाती होगी, परेशान भी हो जाती होगी कि यार मैंने इस फील्ड को छोड़ देना है, अब तो तंग आ गए, ये पता नहीं कैसे लोगों से हमारा ताल्लुक जुड़ रहा है या क्या है, किस किस्म के लोग आ रहे हैं।
ठीक है। हम्म।
तो उस वक्त अपने आप को कैसे मोटिवेट रखा जा सकता है?
देखिए यहाँ पर अगर आप रियल एस्टेट फील्ड में आते हैं तो आपको अंदर से स्ट्रांग होना बहुत ज़रूरी है। आपकी कैरेक्टर बिल्डिंग, आपकी जो स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी है वो यहाँ पर सबसे ज़्यादा काम आएगी, ठीक है।
हम्म। हम्म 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 हम्म
क्योंकि आप सिर्फ रियल एस्टेट में at the back of the office he working नहीं कर रहे होते हैं, आपके पास बहुत सारे ऐसे इन्वेस्टर्स आते हैं जिनके लिए आपको साइट विजिट करना पड़ता है, ठीक है।
हम्म, बिल्कुल सही।
उनके साथ आपको दिखाना पड़ता है कि कौन सा प्रोजेक्ट इस वक्त अवेलेबल है, फिर आपको वेराइटीज आती है तो आपको उनके साथ भी ट्रैवल करना पड़ता है।
ठीक है। अच्छा मुझे ये बताएं सना कि किसी भी लड़की को किसी भी फील्ड में कामयाब होने के लिए कौन सी स्किल सेट की ज़रूरत पड़ती है? ख़ास तौर पे आप अपनी फील्ड की बात करें क्योंकि ये बड़ी आ, मतलब डिफरेंट फील्ड है, वहाँ पे लड़की का काम करना इतना आसान नहीं है जितना समझा जाता है।
हम्म। बिल्कुल।
तो आप क्या कहेंगे किस तरीके के स्किल सेट होने चाहिए, कितना बंदा कॉन्फिडेंट होना चाहिए, कितना शार्प माइंडेड होना चाहिए, कितना कंसाइज्ड होना चाहिए, क्या कहेंगे?
देखिए अगर आप बैक एंड पे वर्किंग कर रहे हैं किसी भी ऑफिस में, फिर तो आपके लिए आपके लिए एजुकेशन मैटर करती है।
ठीक है।
अगर आपके पास स्किल्स है, उस एजुकेशन है, तो आप सक्सेसफुल हैं।
हम्म।
लेकिन जब आप फ्रंट एंड पे आती हैं, लोगों से मिलती हैं डेली बेसिस पर, तब आपके पास स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी, आपके पास कन्विंसिंग पावर, आपका पैशनेट, ठीक है, आपके पास इंफॉर्मेशन, क्योंकि उस वक्त जब आप बैक एंड पे बैठी हुई हैं, ठीक है, तब तो आप कोई भी इंफॉर्मेशन की नीड नहीं है, आप खुद ही किसी से डिस्कस करके अपना काम कर सकती हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
वजह आप फ्रंट एंड पे आती हैं, लोगों को गाइड कर रही हैं, तब आपके पास हंड्रेड परसेंट इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। जिस तरह से आपने मैं बात कर रही हूँ रियल स्टेट के हवाले से, रियल स्टेट में आपके पास जब कोई भी इन्वेस्टर आ रहा है तो वो सिर्फ कोई दस रुपए की कोई मेकअप प्रोडक्ट लेने नहीं आ रहा है, वो अपनी लाखों की लाइफ टाइम सेविंग्स लेने आ रहा है, ठीक है।
हम्म। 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 बिल्कुल सही।
तो वो चाहता है कि उसके पास हंड्रेड परसेंट इन्फॉर्मेशन हो, जब उसको गाइडेंस की जाए, ठीक है, तो हर एनओसी से लेकर हर प्रोडक्ट से लेकर हर डॉक्यूमेंट से लेकर उसको गाइड किया जाए कि फ्यूचर में उसका फिर बेनिफिट भी क्या होगा वो भी उसको बताया जाए, क्योंकि वो सिर्फ इन्वेस्टमेंट नहीं है, फिर रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट की ही बात आती है।
हम्म। बिल्कुल सही। हम्म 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 हम्म, बिल्कुल। अच्छा आप क्या समझ कितना रेशो है अभी रियल एस्टेट में, इसका रुझान बढ़ रहा है, अवेयरनेस बढ़ रही है, लड़कियां आ रही हैं बोल्डली काम करना चाह रही हैं?
देखिए, इस वक्त अगर मैं pakistan की बात करूँ तो pakistan में ये रेशो बहुत ज़्यादा कम है, लेकिन अगर हम बात करें National Association of Realtors of USA की, तो इस वक्त 63% रियल एस्टेट एजेंट्स वहाँ फीमेल है।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन pakistan में वही है कि जिस तरह से हम शुरू से बात करते हुए आ रहे हैं चैलेंजेस की, ठीक है, यहाँ पर रियल एस्टेट में करियर गाइडेंस नहीं है, मेंटोरशिप नहीं है, कोचिंग नहीं है कि किस तरह से मैं रियल एस्टेट फील्ड में आऊँ, मुझे क्या स्किल सेट की नीड है।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन अगर मैं कोई रियल एस्टेट कंपनी भी ज्वाइन कर लेती हूँ तो क्या मुझे वहाँ पर सिखाया जाएगा कि ये प्रोजेक्ट कैसा है, मुझे लोगों से बात किस तरह से करनी है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल सही।
सही है, तो ये चीज़ें, ये चैलेंजेस आते हैं, इसकी वजह से हमारे पास फीमेल्स कम हैं और मेल डोमिनेंसी की वजह से फीमेल्स ऑलरेडी बैक हो जाती हैं।
हम्म। बिल्कुल सही। सरोज, मैं आपकी तरफ आना चाहूँगा। आपने थोड़ी देर पहले बात की कि हमारा जो रेशो है पेशेंट्स का, एक नर्स है फॉर एग्जांपल, वो 40 बंदों को, 40 पेशेंट्स को वो देख रही है, ठीक है। अब होता ये भी है कि डॉक्टर्स यहाँ से पास आउट होते हैं और अच्छी यूनिवर्सिटी से डिग्री लेते हैं, डिग्री लेने के बाद वो फॉरेन चले जाते हैं किसी भी मुल्क में, बजाय इस अपने मुल्क में सर्व करने के वो फॉरेन क्यों जाते हैं? आपका क्या ख्याल है?
मेरे ख्याल से ब्रेन ब्रेन ड्रेन का मकसद हमारे पास जो pakistan में है वो बिल्कुल यही यही वजह होती है कि हमारे पास वहाँ पे हायर पे मिल रही होती है, वहाँ पे दूसरे इंसेंटिव्स दिए जाते हैं उनको, हमारे पास एजुकेशनल एक्सपेंस वो कर देखते हैं हमारे पास ताकि वो हायर एजुकेशन परस्यू कर सके इन फ्यूचर हमारे पास और आगे बढ़ सके हमारे पास।
हम्म। हम्म। सही।
लेकिन हमारे पास pakistan में ये अपॉर्चुनिटीज़ बहुत कम है कि कोई हॉस्पिटल हमारे पास डॉक्टर और नर्सेज को इतनी अपॉर्चुनिटीज़ देता है कि वो आगे पढ़ें और आगे बढ़ें। लेकिन इसी वजह से हमारे पास डॉक्टर और नर्सेज और दूसरे मेडिकल प्रोफेशंस दूसरे कंट्री चले जाते हैं।
सही।
हमारे पास सेफ़ कंड्यूसिव एनवायरनमेंट नहीं है लोगों को काम करने के लिए।
हम्म।
मतलब इतनी हमारे पास अगर एक नर्स को हम देखा जाए तो इतनी इज्जत नहीं दी जाती है जितनी हम डॉक्टर को देते हैं। इसी वजह से दूसरे प्रोफेशंस के साथ भी यही है। इसी वजह से वो हमारे पास pakistan से मूव होकर एक डेवलप कंट्री में चले जाते हैं ताकि वहाँ उनको एक सेफ़ इन्वायरमेंट मिले, एक अलाउंस पे अलाउंसेस मिल रही है, हायर पे मिल रही है, क्वालिटी ऑफ लाइफ मिल रही है, तो वो क्यों नहीं जाएंगे हमारे पास।
ठीक है, बिल्कुल सही। अच्छा सरोज, मुझे एक और बात बताएं कि कुछ लड़कियां या लड़के वो बेशक मेडिकल फील्ड चॉइस तो कर लेती हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उनका एमबीबीएस में कोई एडमिशन नहीं मिल सकता, नहीं मिलता किसी भी वजह से, या तो वो आ, उनके पास इतना फाइनेंस नहीं होता कि प्राइवेट यूनिवर्सिटी में दाखिला ले, या उनका मेरिट इतना नहीं बढ़ना होता किसी गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी में उनका एडमिशन हो जाए। तो इसके ऑल्टरनेटिवली भी कोई और सॉल्यूशंस, कोई और अपॉर्चुनिटीज़ हैं कि मेडिकल फील्ड में आगे जा, जा सकता है?
बिल्कुल अपॉर्चुनिटीज़ है। आप ज़रूरी नहीं है कि आप एक एमबीबीएस डॉक्टर बने, आप एक नर्स भी बन सकती।
हम्म।
इवन हमारे पास नर्सेज की इतने अच्छी चीज़ें आ गई, अगर आप फ्यूचर में पढ़ के एक नर्स प्रैक्टिशनर बन सकती तो you have a right to prescribe a drug, आप ड्रग भी प्रिस्क्राइब कर सकती हैं।
हम्म हम्म। हम्म।
तो इतना आगे तक हमारे पास नर्सिंग पहुंच चुका है कि आप नर्स प्रैक्टिशनर बन सकती हैं। तो सिर्फ डॉक्टर ही नहीं है बल्कि हमारे पास फिजियोथेरेपिस्ट है, डेंटिस्ट है, हमारे पास यूनिवर्सिटीज़, हमारे पास चीज़ें कम है, लेकिन हमारे पास अगर गवर्नमेंट हमारे पास पॉलिसीज़ बनाए, दूसरी यूनिवर्सिटीज़ बनाए, तो हमारे पास रुझान बढ़ सकता है, हमारे पास लोग हमारे पास मेडिकल प्रोफेशन के अंदर आ सकते हैं, क्योंकि हमारे पास बहुत कम रेशियो है हमारे पास, लेकिन हमारे पास पॉपुलेशन ज़्यादा, हमारे पास नर्सेज, डॉक्टर, मेडिकल कम है।
ठीक है। हम्म। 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 हम्म।
इसी वजह से हमारे पास क्वालिटी ऑफ लाइफ नहीं है, हमारे पास हेल्थ केयर फैसिलिटी फैसिलिटी नहीं है।
ठीक है। अच्छा, मुझे एक सवाल और का जवाब दें। मेडिकल फील्ड में रहते हुए किसी मेडिकल यूनिवर्सिटी में कोई नर्सिंग की लड़की या जैसे आपने फिजियोथेरेपिस्ट कहा, इस तरीके के वहाँ पे डिपार्टमेंट्स तो मौजूद हैं, टीचिंग फैकल्टी फैकल्टी में भी वो काम कर सकती है?
बिल्कुल। जी बिल्कुल काम कर सकती है फैकल्टीज़ के अंदर।
हम्म।
हमारे पास साथ साथ अगर वो मास्टर्स, अगर हमारे पास बैचलर्स में नहीं लेकिन अगर वो मास्टर्स कर रही है तो वो साथ साथ एज अ फैकल्टी भी काम कर सकती है और दूसरे लोगों को भी एजुकेशन दे सकती है।
बिल्कुल सही। सना, आपने बात की कि मेंटरशिप नहीं है, तो आप क्या समझती हैं आपके ख्याल मुताबिक, मैं समझता हूँ बड़ा वास्ट एक्सपीरियंस है आपका इस फील्ड के अंदर, तो आप लड़कियों को क्या सजेस्ट करना चाहिए, उनको आना चाहिए इस फील्ड के अंदर?
हम्म। बिल्कुल आना चाहिए, क्योंकि एक जो फीमेल है वो इस फील्ड में बहुत ज़्यादा एक्सेल कर सकती है मेल के अगेंस्ट में, क्योंकि एक फीमेल है, मैंने जिस तरह से पहले बात करी कि फीमेल बहुत ज़्यादा पैशनेट होती हैं।
हम्म। बिल्कुल ऐसा है। हम्म।
कोई भी आपको डिसीजन लेना हो घर में, आप पूछते हैं अपनी वाइफ से, अपनी मदर से या अपनी सिस्टर से।
बिल्कुल सही।
सही है। घर में कोई फर्नीचर लेना हो, कोई डेकोरेशन का काम करवाना, आप सबसे पहले इन्हीं से मशवरा लेते हैं।
हम्म।
फिर घर अगर चेंज करना हो तो आप इनसे मशवरा लेते हैं।
बिल्कुल ऐसा है।
मतलब मेन जो पीछे बैठी हुई है डिसीजन मेकर्स वो फीमेल्स ही हैं।
सही।
तो फीमेल्स को इन इस फील्ड में एक्सेल करने के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा मिल सकता है, लेकिन बात वही आती है कि कोचिंग और मेंटरशिप नहीं है कि कौन उनको करियर गाइड करे।
हम्म हम्म।
आपको डॉक्टर बनना है, आप कहेंगे कि आप इस मेडिकल इंस्टीट्यूट में चले जाएं, आपको इंजीनियर बनना है, आपके लिए इंजीनियर इंस्टीट्यूट मौजूद है।
हम्म। सही।
लेकिन अगर मुझे एक रियल्टर बनना है, एक ब्रोकर बनना है, एक बिल्डर बनना है, तो मेरे लिए कोई एजुकेशन कोर्सेज नहीं है।
हम्म। सही।
अभी भी बहुत सारे ऐसे इंस्टीट्यूट्स हैं जो एजुकेशन कोर्सेज प्रोवाइड कर रहे हैं रियल एस्टेट के हवाले से, लेकिन वो कम है और इसकी इंफॉर्मेशन लोगों को नहीं है।
हम्म हम्म। सही। अच्छा, एज अ जॉब लें इस चीज़ को तो क्या कहेंगे?
जॉब के लिए भी बहुत अच्छा है।
हम्म।
पीछे जिस तरह से मैंने बैक एंड और फ्रंट एंड की बात करी, बहुत सारी ऐसी फीमेल्स हैं जो पीछे टेली मार्केटिंग का काम कर रही हैं, सोशल मीडिया मार्केटिंग देख रही हैं।
हम्म। सही।
जिस तरह से पहले मैंने जितनी भी वर्किंग स्टार्ट करी है रियल स्टेट की, वो बैक एंड से काम स्टार्ट किया है।
हम्म।
मैं पहले सिर्फ रियल स्टेट मार्केटिंग देखती थी, लेकिन जब मैंने देखा कि नहीं मुझे लोगों से मिलने मिलेगा, चैलेंजेस, रोज़ाना एक नई कहानी, तो बस फिर मैंने कहा कि अब मुझे फ्रंट एंड पे काम करना है।
हम्म। इसका मतलब है रियल एस्टेट के अंदर अगर कोई लड़की आती है, जॉब करना चाहती है, तो वो बैक हैंड पे भी काम कर सकती हैं।
बिल्कुल।
ज़रूरी नहीं है कि वो जाके फील्ड में लोगों से मिले और मुख्तलिफ चैलेंजेस को फेस करे, तो वो बैक हैंड पे बैठ के भी डिजिटल मार्केटिंग, ये मतलब इस तरीके के अपॉर्चुनिटीज़ हैं वहाँ पे।
बिल्कुल, जिस तरह से एक दूसरी ऑर्गेनाइजेशंस काम करती है, रियल एस्टेट ऑर्गेनाइजेशंस भी उसी तरह से काम करती है।
हम्म।
जैसे कि आपके दूसरी ऑर्गेनाइजेशन में सोशल मीडिया की ज़रूरत है, photographers, videographers, video editors, tele marketing, तो रियल एस्टेट में कंपनीज में भी ऐसा ही है।
तो यहाँ पे भी ऐसा ही। इसका मतलब है एज ए फ्रीलांसर भी हम काम भी कर सकते हैं या जिसके अंदर पोटेंशियल है, वर्किंग है कंप्यूटर की, सिस्टम की, ग्राफिक डिज़ाइनिंग की, वीडियोस की, एडिटिंग की, वो भी आ सकती हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल, और अब ज़रूरी नहीं है कि आप किसी रियल एस्टेट कंपनी का ही पार्ट हो। अगर आपके पास इंफॉर्मेशन है, स्किल सेट है, तो आप घर पर बैठकर आजकल डिजिटल मार्केटिंग आप खुद देख रहे हैं कि डिजिटली आप इतना ज़्यादा एडवांसमेंट हो गए, आप सोशल मीडिया पर अपनी प्रोफाइल बनाएं और बिल्कुल आप इंफॉर्मेशन शेयर कर सकते हैं।
हाँ। हाँ। बिल्कुल सही। बिल्कुल सही। आपकी बात को आगे बढ़ाएंगे लेकिन यहाँ पे लेंगे छोटा सा ब्रेक। नाज़रीन वञिजो न केॾे रहिजो, असां मिलूं था हिकु शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक खां पोइ।